अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, इशरत किचन में आपका बहुत ही प्यार के साथ वेलकम है। आई होप आप सब खैरियत से होंगे। आज मैं बनाने जा रही हूँ मटर पनीर पुलाव। तो चलिए स्टार्ट करते हैं अपना मटर पनीर पुलाव बनाना। सबसे पहले मैं आपको इसके इंग्रेडिएंट्स बता दूँगी। ये देखिए, मैंने यहाँ पर आधा किलो चावल ले लिए हैं, पाव किलो पनीर ले लिया है, पाव किलो मटर ले लिए हैं और पाउडर्स में मैंने लिया है one teaspoon red chilli powder, one teaspoon सौंफ पाउडर, हाफ़ टी स्पून हल्दी, वन टीस्पून सॉल्ट। आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग लीजिएगा। और गरम मसालों में मैंने यहाँ पर लिया है दो तेज़ पत्ते, हाफ़ टी स्पून स्याह ज़ीरा, दो लौंग, हाफ़ टी स्पून ज़ीरा, एक बड़ी इलायची, दो छोटी इलायची और दस से पंद्रह काली मिर्ची और ये दाल चीनी के दो टुकड़े। ये मैंने एक बड़े साइज़ का टमाटर लिया था जिसको मैंने स्लाइसेस में कट कर लिया है। एक बड़े साइज़ की प्याज थी जिसको मैंने बारीक बारीक काट लिया है। और ये दो टेबल स्पून अदरक लहसुन का पेस्ट, पाँच हरी मिर्चियाँ और ये बारह काजू और ये एक लीटर पानी। मैंने आधा किलो चावल लिए, उसकी डबल क्वांटिटी का मैंने पानी लिया है यहाँ पर एक लीटर। ये एकदम परफेक्ट रहेगा हमारे पुलाव में। चलिए फ्रेंड्स स्टार्ट करते हैं बनाना। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले हम अपनी गैस ऑन कर लेंगे और उस पर मैंने ये रख दी अपनी कढ़ाई और मैं कढ़ाई में ऐड कर दूँगी सौ ग्राम तेल। ये देखिए फ्रेंड्स हमारा तेल गर्म हो रहा है। ये देखिए फ्रेंड्स हमारा तेल गर्म हो चुका है। अब मैं अपना पनीर फ्राई कर लूँगी इसमें सबसे पहले। बिस्मिल्लाह। फ्रेंड्स हम अपना पनीर अच्छे से फ्राई कर लेंगे गोल्डन गोल्डन कलर में। डार्क ब्राउन नहीं करेंगे, गोल्डन ही रखेंगे। चलिए हम अपना पनीर चेक करेंगे। हाँ ये देखिए फ्रेंड्स ये हो चुका है। एक साइड से हम इसको पलट देंगे। ये देखिए फ्रेंड्स बस इसी तरह से हम सेकंड साइड से भी फ्राई कर लेंगे अपना पनीर। ये देखिए फ्रेंड्स माशाल्लाह हमारे पनीर खूब अच्छे फ्राई हो चुके हैं। अब हम इन्हें एक प्लेट में निकाल लेंगे। ये देखिए फ्रेंड्स हमारा पनीर फ्राई हो चुका है। चलिए फ्रेंड्स अब हम सेम तेल में ऐड कर देंगे अपने सारे ये गरम मसाले। और अब हम इसमें ऐड कर देंगे अपनी ये प्याज। बिस्मिल्लाह। चलिए हम अपनी प्याज को भी फ्राई कर लेंगे। इसको भी हम गोल्डन ब्राउन कर लेंगे अपनी प्याज को। और फ्रेंड्स प्याज के साथ साथ हम अपने काजू भी ऐड कर देंगे ताकि ये भी खूब अच्छे फ्राई हो जाए इसके साथ। ये देखिए फ्रेंड्स हमारी प्याज हो चुकी है। अब हम इसमें ऐड कर देंगे अपना अदरक लहसुन का पेस्ट।
चलिए अब हम इसको अच्छे से भून लेंगे। ये देखिए हमारा अदरक लहसुन खूब अच्छा भुन चुका है। अब हम इसमें ऐड कर देंगे अपने सूखे मसाले, नमक, मिर्ची, हल्दी, सौंफ पाउडर। चलिए इन सबको भी हम अच्छे से भून लेते हैं। ये देखिए फ्रेंड्स, हमारे मसाले खूब अच्छे भुन चुके हैं। अब हम इसमें ऐड कर देंगे अपने टमाटर। चलिए फ्रेंड्स, टमाटर डाल के मैं अपनी गैस की फ्लेम लो कर देती हूँ। फ्रेंड्स, हम अपना ढक्कन ढक के दो मिनट टमाटर को पका लेंगे ताकि वो थोड़े से सॉफ्ट हो जाए। चलिए हमारे दो मिनट हो चुके हैं, अपने ढक्कन खोलते हैं और चेक करते हैं। हाँ देखिए फ्रेंड्स, हमारे टमाटर थोड़े सॉफ्ट हो चुके हैं। अब हम इसमें ऐड कर देंगे अपने मटर। बिस्मिल्लाह। चलिए अब हम इसको भी अच्छे से चला देंगे इसके साथ। चलिए फ्रेंड्स, हमने अपने मटर ऐड कर दिए हैं। अब हम अपना ढक्कन ढक देंगे और इसको पाँच मिनट के लिए पका लेंगे। चलिए फ्रेंड्स, हो चुके हैं हमारे पाँच मिनट। अब हम इसको चेक करते हैं। बिस्मिल्लाह। माशाल्लाह फ्रेंड, बहुत अच्छी खुशबू आ रही है इसमें से। बस अब हमारे जो मटर हैं वो चावल के साथ साथ गल जाएँगे। तो बस अब हम इसमें ऐड कर देते हैं अपने चावल। और जब तक हमारे मटर गल रहे थे, मैंने चावल धो लिए हैं। और फ्रेंड, मैंने चावल भिगाए नहीं है, इसलिए मैं इसकी डबल क्वांटिटी का पानी डालूँगी। और अगर हमने भिगाए होते चावल तो हम कम पानी डालते। चलिए फ्रेंड्स, हम अपने चावल मसालों के साथ मिक्स कर लेते हैं। माशाल्लाह, देखिए कितना अच्छा लग रहा है ये अभी से ही। चलिए अब हम इसमें ऐड करते हैं पानी। ये पूरा एक लीटर पानी है मेरा। और अब मैंने गैस की फ्लेम हाई कर दी है ताकि पानी में बॉईल आ जाए। ये देखिए फ्रेंड्स, मेरे दो ग्लास चावल थे, यानी कि आधा किलो चावल, और इसमें मैंने चार ग्लास पानी लिया है, यानी कि पूरा एक लीटर पानी। तो आधा किलो चावल और एक लीटर पानी हो गया मेरा पूरा टोटल। और अगर आपने चावल नहीं भिगाए तो ये क्वांटिटी एकदम परफेक्ट रहेगी, आपके चावल एकदम खिले खिले अच्छे पकेंगे। ये देखिए फ्रेंड्स, इसमें बॉईल आ चुका है। अब हम इसमें ऐड कर देंगे अपने पनीर। बिस्मिल्लाह। चलिए इनको भी अच्छे से मिक्स कर देंगे इनके साथ। और माशाल्लाह ये तो अभी से इतना प्यारा दिख रहा है और खुशबू तो लाजवाब आ रही है इसमें से। चलिए अब हम इसमें अपनी हरी मिर्चियाँ काट काट के डाल देंगे। बस बड़ी बड़ी काट के ऐसी डाल दीजिए। चलिए फ्रेंड्स, अब हम इसका नमक टेस्ट करेंगे।
चलिए फ्रेंड्स, मेरी तो नमक, मिर्ची सब चीज़ एकदम परफेक्ट है। अब हम इसको ढाँक देंगे। और फ्रेंड्स, जब इसका पानी ड्राई हो जाएगा, फिर हम इसको रख देंगे सिजाने पे। ये देखिए फ्रेंड्स, इसको पकते हुए सात से आठ मिनट हो चुके हैं और ये नाइन्टी परसेंट पक चुका है और दस मिनट जो हम सिजाएँगे तो उसमें पक जाएगा। तो चलिए इसको सिजाने रखते हैं। और फ्रेंड्स, हम इसको सिजाने के लिए नीचे तवा रखेंगे ताकि हमारा पुलाव जले नहीं। बिस्मिल्लाह। और फ्रेंड्स, हम इसको दस मिनट सिजाएँगे। ये देखिए फ्रेंड्स, दस मिनट हो चुके हैं, हमारा पुलाव रेडी हो चुका है। अब हम अपनी गैस की फ्लेम ऑफ़ कर देंगे। बिस्मिल्लाह। और अब हम इसको दो तीन मिनट के लिए सेट होने देंगे ताकि जो इसका प्रेशर है वो इसी में रहे और ये दो दो मिनट कुक होते रहे। उसके बाद हम इसको सर्व करेंगे। चलिए फ्रेंड, दो मिनट हो चुके हैं, अब हम इसको सर्व करेंगे। बिस्मिल्लाह। ये देखिए ये देखिए फ्रेंड्स, माशाल्लाह हमारा पुलाव कितना अच्छा लग रहा है। और ये जितना अच्छा दिखने में उतना ही अच्छा खाने में भी है, टेस्टी एकदम मस्त। ये देखिए फ्रेंड्स, रेडी है माशाल्लाह हमारा टेस्टी सा मटर पनीर पुलाव। इसे आप भी ज़रूर बनाइए, ट्राई करिए, अपनी प्यारी फैमिली को खिलाइए, मुझे प्यारे प्यारे कमेंट्स करिए। दुआओं में याद रखिए, अल्लाह सबको खुश रखिए, अच्छी सेहत दे। अल्लाह हाफिज़। Thanks for watching. Like, share, subscribe and comment.